देखिए, ध्यान देना इधर बोर्ड पे। हम लोग क्या पढ़ रहे हैं? Projectile motion पढ़ रहे हैं ना? जिसको हिंदी में क्या कहते हैं? प्रक्षेप्य गति। आपको इसके बारे में कुछ कुछ टर्मिनोलॉजी पढ़ाया गया है, हम उसको एक बार रिवाइज करके आगे बढ़ेंगे, ताकि आपके दिमाग में फिर से दोबारा चीज आ जाए। इसमें आपको क्या बताया गया था कि यदि कोई वस्तु को गुरुत्वाकर्षण के अधीन कुछ कोण पे फेंका जाए तो जिस तरह का गति करता है उसको हम बोलते हैं प्रक्षेप्य गति। जैसे इसमें एग्जाम्पल में हम देख सकते हैं कि यदि किसी वस्तु को, ध्यान देना बोर्ड पर, बातचीत नहीं करेंगे, ध्यान दीजिए इधर। यदि किसी वस्तु को मान लीजिए कि हम यहाँ से एक्स अक्ष से कितना कोण पर, थीटा कोण पर अगर फेंकते हैं, कितना वेग से, तो बताओ इसको कायदे से जाना कैसे चाहिए था? सीधा चलना चाहिए था, लेकिन गुरुत्वाकर्षण उसको खींचेगा तो इसका जो पथ होगा कुछ इस तरह से बनेगा। तो जो ये पथ आपको दिखाई दे रहा है इसी को ना बोलते हैं प्रक्षेप्य पथ। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इस प्रक्षेप्य पथ पर जो कण आगे बढ़ रहा है, यही ना कण है जिसको फेंके हैं। तो देखो जब इसको आगे हम बढ़ा रहे हैं, वेग के कारण आगे बढ़ेगा ना, तो बताओ जैसे जैसे आगे बढ़ रहा है ये घूम रहा है कि नहीं घूम रहा है? क्या ये सीधा चल पा रहा है? इसको चलना चाहिए था कि नहीं? न्यूटन का नियम क्या कहता है? अगर न्यूटन की गति का नियम अगर आप सुने हैं तो कहता है कि यदि कोई वस्तु गति में है तो गति में रहना चाहता है, यदि कोई वस्तु स्थिर है, विराम में है तो विराम में। तो अगर हम इसको फेंके थे सीधा तो ये सीधा गति करना चाहिए था ना, और स्ट्रेट लाइन गति करना चाहिए था ना। लेकिन ये बताओ ये कर्व हो रहा है, मुड़ रहा है, तो ये मुड़ने का कोई कारण पूछे तो आपको क्या बताना है? जी। जी क्या होता है? गुरुत्वाकर्षण त्वरण। क्या होता है जी? कोई भी वस्तु, कोई भी वस्तु जिसका मास कितना है, कोई पूछे कि इसमें बताओ गुरुत्वाकर्षण बल कितना लगेगा, तो गुरुत्वाकर्षण बल कितना लगेगा? एमजी लगेगा। बल बराबर क्या होता है? मास गुना त्वरण, यही होता है ना। तो यहाँ पे ए का जो मान है वो किसके बराबर है? और जी का मान कितना होता है? मीटर पर। समझ में आ रहा है? तो जी जो यहाँ पे जो आपको दिख रहा है इसको बोलते हैं गुरुत्वीय त्वरण। क्या बोलते हैं? अगर हम द्रव्यमान में, किसमें, अगर हम द्रव्यमान में गुरुत्वीय त्वरण से गुना कर दें तो हमको गुरुत्वाकर्षण बल मिलेगा, क्योंकि बल का परिभाषा होता है द्रव्यमान गुना त्वरण। बल बराबर क्या होता है? द्रव्यमान गुना त्वरण।
तो अगर हम द्रव्यमान में किससे गुना कर दें? त्वरण से। किससे गुना कर दें? तो अगर हम द्रव्यमान में त्वरण से गुना कर देंगे तो हमको बल मिलेगा ना। अब यहाँ पे त्वरण कैसा है? गुरुत्वीय। कैसा त्वरण है? तो जो बल मिलेगा वो कैसा मिलेगा? गुरुत्वीय बल मिलेगा। अरे त्वरण अगर हम जी ले रहे हैं तो जी गुरुत्वीय त्वरण है, गुरुत्वाकर्षण के कारण है। तो यहाँ पे एम को अगर जी से गुना कर दे तो बल मिलेगा ना। ये बल कैसा होगा? समझ में आ रहा है? ध्यान दीजिएगा। तो यहाँ पे आपको क्या समझ में आया कि यदि किसी वस्तु को क्षैतिज से थीटा कोण पर फेंका जाता है तो गुरुत्वाकर्षण बल के कारण ये कर्व बनता है। क्या बनता है? आई वस्तु की इस गति को हम क्या बोलते हैं? प्रक्षेप्य गति। क्या बोलते हैं इसको? क्या लिखा हुआ है? तो किसको क्या कहते हैं? समझ में आ गया? हम इसको पहले भी रिवाइज कराए थे, आपको पढ़ाए थे, शायद आपको याद हो, लेकिन फिर से हम एक बार लेके चल रहे हैं इसको। अब यहाँ पे कुछ कुछ पॉइंट आपको निकाल के दिए थे, आप बताइए आपको याद है तो। सबसे पहले बात क्या किए थे? अच्छा बताओ, ई वाला जो पथ आपको दिख रहा है, क्या कहीं पे इसमें महत्तम ऊंचाई आपको दिख रहा है? क्या इसको हम महत्तम ऊंचाई कह सकते हैं? देखो तो ये पूरा पथ में सबसे ज्यादा ऊंचाई पे यही ना है। इससे पीछे आओ, इससे आगे जाओ, दोनों तरफ ऊंचाई घट रहा है। इस बिंदु के आगे जाइए, इस बिंदु के पीछे जाइए, ऊंचाई आपको क्या लग रहा है? घट रहा बढ़ रहा है? घट रहा है ना। तो इसको हम क्या बोलेंगे? महत्तम ऊंचाई है। क्या बोलेंगे इसको? अगर इसको थोड़ा सा बड़ा करके देखें तो देखिए, इसको हम क्या कह सकते हैं कि ये जो ऊंचाई है ये एच मैक्स है। क्या बोलेंगे इसको? एच मैक्स का मतलब वह महत्तम ऊंचाई है। इस पथ पर इससे ज्यादा ऊंचाई कहीं पे भी नहीं है। आगे जाएँगे ऊंचाई घट रहा है, पीछे जाएँगे, समझ में आ रहा है? तो प्रक्षेप्य गति में वस्तु जिस महत्तम ऊंचाई तक जाता है, वस्तु जिस महत्तम ऊंचाई तक जाता है उसी को महत्तम ऊंचाई कहेंगे। ध्यान देना, एक चीज तो ये महत्तम ऊंचाई दिखा, दूसरा चीज कि वस्तु को जहाँ से आप फेंके थे ये महत्तम ऊंचाई पे जा रहा है, तो यहाँ से यहाँ तक जाने में समय लगा होगा कि नहीं? तो यहाँ से यहाँ तक जो समय लगा होगा इसको हम क्या बोलते हैं कि महत्तम ऊंचाई तक पहुँचने में लगा समय, महत्तम ऊंचाई तक पहुँचने में लगा। इसके बाद बताओ यहाँ से नीचे आ रहा है, तो क्या जितना समय में ये महत्तम ऊंचाई पे पहुंचेगा क्या उतना ही समय में नीचे भी आएगा? हाँ आएगा। क्यों आएगा? क्योंकि देखो जब ये महत्तम ऊंचाई के तरफ जा रहा है तो इसका जो y के दिशा में वेग होगा, इसका वेग बताओ केवल x में, केवल y में कि दोनों में है? दोनों में। कोई पूछे कि बताओ x में इसका वेग कितना है?
एक्स में इसका वेग कितना है? जिसको you x लिखेंगे तो कोई पूछे कितना है? You cos कोई पूछे कि वाई में वेग कितना है? You sign आपको बताए थे ना कि कहाँ से लिए हैं? तो आपको डायरेक्टली याद है ये चीज़ कि यदि किसी वस्तु को यू वेग से फेंकें कितना कोण पर? कहाँ से कोण बना है? ऊर्ध्वाधर से कि क्षैतिज से? इसको क्षैतिज बोलते हैं, इसको। तो क्षैतिज से कोण आपको देखना पड़ेगा। कौन आपको? कि क्षैतिज से है कि? अगर क्षैतिज से अगर कोण थीटा है तो ये वाला कितना होगा? ये वाला कितना होगा? सही बात है। आप बताओ, जैसे जैसे ही वस्तु आगे बढ़ रहा है, जो भी कण आपको दिखाया गया है, डॉट डॉट दिखाया गया है ना, यही ना वस्तु है। तो जैसे जैसे आगे बढ़ रहा है, महत्तम ऊंचाई की तरफ़ जा रहा है, इसका वेग बताओ, वाई वाला, इसका वेग वाई वाला घट रहा होगा कि बढ़ रहा होगा? घट रहा होगा कि बढ़ रहा होगा? आपको क्या लगता है? यू यू का दो गो कंपोनेंट है ना, एगो कहाँ है? आ एगो कहाँ है? हम आपसे सवाल क्या पूछ रहे हैं कि जैसे जैसे ये वस्तु आगे बढ़ रहा है, इसका जो वाई वाला वेग है ना, ये घट रहा है कि बढ़ रहा है? बोलिए जल्दी। अच्छा बताओ, वाई वाला वेग है किधर? ऊपर की तरफ़ है कि नीचे की तरफ़ है? किधर है? तब वेग किधर है? ऊपर। और त्वरण किधर है? अब बताओ, अगर वेग ऊपर है और त्वरण नीचे है तो ये वेग बढ़ेगा। अभी तो आप लोग बोले थे कि घटेगा, सॉरी बढ़ेगा। अभी कोई बोले ना कि बढ़ेगा? ये बढ़ रहा जी। तब बेसिक अगर तुम्हारा खत्म हो जाएगा फिर सवाल बनेगा तुमसे। ये पहला बार बता रहे हैं, तो आप कैसे बोले कि ये बढ़ रहा है? ध्यान दीजिए, बोर्ड पे ध्यान दीजिए। अगर वस्तु का वेग ऊपर है और त्वरण जी करने लग रहा है, तो बता विपरीत दिशा हो गया। वेग ऊपर है और त्वरण, तो दोनों का दिशा। आप विपरीत दिशा में अगर है तो वेग कभी बढ़ेगा नहीं, वेग हमेशा। आप इसको फेंक के देख लो, आप किसी वस्तु को कुछ वेग के साथ ऊपर फेंको, बता भी जैसे जैसे ऊपर जाएगा इसका वेग बढ़ेगा कि घटेगा? इसको ऊपर की तरफ़ फेंकेंगे तो एक निश्चित ऊंचाई तक जाएगा, उसके बाद कहां आएगा? तो नीचे कैसे आया? जब इसको हम फेंके थे ऊपर तो इसको नीचे नहीं ना आना चाहिए था। मतलब अगर हम इसको ऊपर फेंक रहे हैं तो ये जा रहा है ऊपर, लेकिन इसको कोई खींच रहा है, तो जैसे जैसे ऊपर जाएगा इसका वेग घटित जाएगा। क्या होगा? घटते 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 एक समय ज़ीरो हो जाएगा। जब ज़ीरो हो गया उसको महत्तम ऊंचाई कहते हैं। जब किसी वस्तु को ऊपर की तरफ़ फेंके, जैसे जैसे वस्तु ऊपर जा रहा है, जैसे जैसे ऊपर जा रहा है इसका वेग कस के बोलू। जैसे जैसे ऊपर जा रहा है इसका वेग, आ इसका वेग अगर घट रहा है तो एक समय ऐसा आएगा कि इसका वेग ज़ीरो हो जाएगा। अगर जिस समय वेग इसका ज़ीरो हो गया, जिस ऊंचाई पे वेग ज़ीरो हो गया, उस ऊंचाई का नाम महत्तम ऊंचाई। अगर इसका वेग यहाँ पे ज़ीरो नहीं होगा तो क्या इसको हम महत्तम ऊंचाई बोलेंगे? नहीं बोलेंगे। अगर ज़ीरो नहीं हुआ है तो और ऊपर जाएगा ना, बोलो जाएगा कि नहीं जाएगा? तो इसको कॉमन सेंस है। क्या ये नॉर्मल बात है, तुम अच्छे से देख के इसको समझ जाओ कि क्या हम बोल रहे हैं। वस्तु जैसे जैसे ऊपर जाएगा इसका वेग घटेगा, क्योंकि खींच कहां रहा है? अगर नीचे है खिंचाओ आ जा रहा है ऊपर, तब पक्का है कि वेग घटेगा। जैसे तुम साइकिल चला रहा है, मान लो देखो इधर तुम्हारा साइकिल इधर चल रहा है, तुम्हारा साइकिल मान लो इधर चल रहा है, ये साइकिल है, ये लड़का है, साइकिल इधर जा रहा है, ठीक है, अब कोई पकड़ के खींच रहा है इधर, वेग किधर है? आगे। अब बल किधर है? बताओ इसका वेग बढ़ेगा? नहीं ना बढ़ेगा, क्योंकि आप समझते हैं इसको। तो जैसे इसको आप समझते हैं इसको भी तो समझ सकते हैं। ये वस्तु जा रहा है कहां? देखो ऊपर जा रहा है कि नहीं जा रहा है? अब बल कहां लग रहा है? तो वेग बढ़ेगा? नहीं बढ़ेगा, घटेगा। तो बताओ यहां पे घटेगा ना? बताइए, अगर ये महत्तम ऊंचाई वाला बिंदु है तो क्या हम यहां पे कह सकते हैं कि जो यू आई होगा, यू आई नहीं वी वाई, यू तो लगातार बदल रहा है ना जी, तो यहां पे जो वी वाई होगा ये कितना हो जाएगा? ज़ीरो हो जाएगा, क्योंकि जैसे जैसे ये आगे बढ़ रहा है वाई के दिशा वाला वेग घट रहा है, और घटते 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 कितना हो जाएगा? क्या इस पे कोई प्रभाव पड़ेगा? ई प्रारंभिक वेग का एक्स कंपोनेंट है, कौन सा कंपोनेंट है? हम पूछ रहे क्या इस वेग पर कोई भी प्रभाव पड़ेगा? नहीं पड़ेगा। कारण, क्योंकि इस दिशा में कोई त्वरण नहीं है। त्वरण किस दिशा में है? वाई की दिशा में है कि एक्स के दिशा में? क्या एक्स के दिशा में कोई त्वरण आपको दिख रहा है? बोलो जल्दी। अगर त्वरण नहीं है तो त्वरण नहीं है का क्या मतलब है? ज़ीरो है। और त्वरण ज़ीरो कब होता है? जब वेग क्या हो? नियत हो। जब वेग क्या हो? यानी कि एक्स के दिशा में जो वेग है वो नियत रहेगा। क्या रहेगा? अब वाई के दिशा में वेग बदलेगा, अब बदलेगा तो घटेगा कि बढ़ेगा? अरे जल्दी बोलो, घटेगा कि बढ़ेगा? अरे क्या बोल रहा है? पक्का बात है, घटते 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 एक समय आज ज़ीरो के बाद फिर से बढ़ना शुरू होगा, क्योंकि महत्तम ऊंचाई जाने के बाद फिर से गिरेगा। तो बताओ वेग कहां?
त्वरण कहाँ? जब एक दिशा में वेग और त्वरण आ जाए तो वेग बढ़ेगा। क्या होगा? विपरीत दिशा में हो तो वेग। ये सब भुलाना, नहीं तो सवाल। समझ गया? तो देखिए, अब यहाँ पे जो निकालना है उसको समझते हैं। ये क्लियर हुआ ना? क्या क्या पढ़े थे? पहला, ध्यान दीजिए, पहला कि महत्तम ऊंचाई पहुँचने में लगा, इसको कौन सी से लिखते हैं? दूसरा, इसको उड्डयन काल कहते हैं। उड्डयन काल का मतलब क्या हुआ? वस्तु को यहाँ से फेंका गया था, यहाँ पे समय क्या मान लेते हैं? टी बराबर। अब कुल यहाँ टी बराबर टी तक गति हुआ है, इतने समय तक ना गति हुआ है। हम मान लेते हैं यहाँ पे समय ज़ीरो है, जब यहाँ पे पहुँचा है तो समय कैपिटल टी है, कितना है? तो कोई पूछे कि कितना समय तक गति हुआ तो क्या बोलेंगे? कितना समय तक गति हुआ? तो कोई भी वस्तु कुल कितना समय तक गति की में है या गति किया है, कुल कितना समय तक गति में है या किया है, उस समय को क्या बोलते हैं? तो पहला क्या है? पहला क्या है? स्मॉल टी मतलब क्या है? महत्तम ऊंचाई तक पहुँचने में लगा समय। कैपिटल टी क्या हो गया? कुल समय। महत्तम ऊंचाई तक पहुँचने का और नीचे उतरने का मतलब कुल समय हो गया। इसको क्या बोलते हैं? कुल समय, जिसको उड्डयन काल कहते हैं, टाइम ऑफ़ फ़्लाइट। क्या कहते हैं? तीसरा, क्षैतिज प्रास, जिसको क्या लिखते हैं? हॉरिजॉन्टल रेंज। क्या लिखते हैं? चौथा, महत्तम ऊंचाई। क्या लिखते हैं? महत्तम ऊंचाई। पचमा, पचमा स्थिति, जिसको पोजीशन वेक्टर लिखे थे, तो इसको लिख सकते हैं एक्स आई कैप अब प्लस वाई जे कैप, इसका वैल्यू निकाले थे। छठा, वेग, ये देखो किसी भी समय टी पर है, हम यहाँ पे एडो मार के लिख देते हैं किसी समय टी पर। क्या ये टी ई वाला है? नहीं नहीं, ये क्या है? महत्तम ऊंचाई का। इस समय कोई भी जनरल टाइम है, क्या है? जनरल टाइम है, माने किसी भी समय पे हम बात कर सकते हैं। ये समय ये भी हो सकता है, केस है, कोई भी समय हो सकता है, किसी भी समय पे हम बात कर सकते हैं। भी बताओ किसी समय पे उसका वेग कितना था? बोलो, नहीं याद है? You cos I cap plus you sine minus G T J cap, सही है? आप चेक कर सकते हैं।
तो बताओ, यही ना छह को पॉइंट बताए हैं, इसके अलावा कुछ बताए हैं? अब इस छह को आपको दिमाग में रखना है तभी हम आगे बढ़ पाएँगे। अगर ये छह पॉइंट आपके दिमाग में है तो काम हो जाएगा। बताइए सब लोग के दिमाग में है क्या ये छह पॉइंट है? अरे हाँ ना बोलो ना जल्दी जल्दी, सबके दिमाग में है? चलो बताओ, खड़ा हो जाओ। पहला जो स्मॉल टी लिखा गया इसका वैल्यू कितना होता है बोलो, जल्दी बोलो। अरे लिखल तो है, बोलें क्या? ये कितना मतलब कितना टाइम ही चल रहा है? एक बार पढ़ा है, दो बार पढ़ा है कि तीन बार पढ़ा है कि चौथा बार चल रहा है? केमा बार? तीसरा। अब इसको समझ में नहीं आ रहा है कि हम क्या पूछ रहे हैं। और तीसरा बार हम पढ़ा चुके। अरे आदमी हो ना सच में, तो आदमी हो तो आदमी वाला काम करो, जल्दी बोलो। ना समझ में आ रहा है? कौन पढ़ाई पढ़ रही है? अरे कौन पढ़ाई चल रही, मजाक कर रही है? बोलो। अरे एक बार में समझ में नहीं आता, दो बार में नहीं आता है, तीसरा बार चल रहा है और तभी तुमको समझ नहीं आ रहा क्या हम बोल रहे हैं। खड़ा हो, बोलो। You sine theta बटा जी, सही बोला? You sine theta बटा ये कैसे निकाला गया है जी? देखो इसको कहते क्या है पहले बताओ, मतलब क्या है वो हमको नहीं दिख रहा है क्या स्मॉल टी है। महत्तम ऊंचाई तक पहुँचने में लगा। अब बताओ आप कि महत्तम ऊंचाई एक्स में होता है कि वाई में? देखने का चीज है, ऊंचाई करने होगा तो ये क्या है, ये क्या है, तब महत्तम ऊंचाई करने होगा होगा। अब वाई की दिशा में आपको सोच लेना है कि महत्तम ऊंचाई का जो समय है वो कैसे निकलेगा। तब बताओ महत्तम ऊंचाई में लगा समय ये बच्चा लिखवा दिया, बिल्कुल सही लिखवाया है। आप केवल ये समझ जाइए कि इसका मान निकलेगा कैसे। तो वाई की दिशा में सोचो, किसके दिशा में सोचो, तभी बराबर क्या होता है, You plus किस दिशा में सोच रहे हैं? हो गया। आपको क्या निकालना है? समय महत्तम ऊंचाई का। महत्तम ऊंचाई पे कब बोलेगा? जब वी वाई कितना होगा? कितना होगा? क्योंकि जब तक ये वाला देखो ज़ीरो नहीं होगा, क्या हम महत्तम ऊंचाई कर सकते हैं? वाई की दिशा में जब तक वेग ज़ीरो नहीं होगा, क्या महत्तम ऊंचाई होगा? यहाँ पे वस्तु है, वेग ज़ीरो नहीं है, क्या ये महत्तम ऊंचाई है? यहाँ पे गया, वेग ज़ीरो हो गया, महत्तम ऊंचाई हो गया। तब महत्तम ऊंचाई का समय निकालना है तो वी वाई कितना पुट करो? बताओ यू वाई कितना है? U Y U sine A Y कितना है? ए वाई का मतलब त्वरण वाई में। जी, कन्या है? नीचे वाला माइनस की प्लस, इसलिए क्या लिख दिए? आई इन टू। सही है। हमको क्या चाहिए था? तो इसको ही पट ले आते हैं, तो माइनस है तो, तो टी बराबर क्या आया? You sign आ बट्टा। बताओ कोई दिक्कत हो रहा है क्या? समझ में आया? बैठो। तो पहला क्लियर हुआ। देखो आगे ध्यान दो। हम बोले कैपिटल टी का वैल्यू बताओ, बताओ। टू you sine theta बट्टा, क्या ये सही बोल रहा है? बिल्कुल सही बोल रहा है। देखो ये वाला देखो, वाला देखो, इसमें क्या किया गया? दो सौ गुना you sine theta था, इसमें कितना से गुना किए? काहे की सो समझो, जितना समय में यहाँ पहुंचेगा उतने समय में नीचे भी पहुंचेगा। तो ये वाला टाइम ये वाला टाइम को जोड़ दो, तो ये वाला था स्मॉल टी, तो कैपिटल टी बराबर क्या लिख देंगे हम? कैपिटल टी का जो मान होगा टू इंटू स्मॉल टी, तो टी का वैल्यू कितना है? इसमें कितना से गुना कर दो, आ गया। बोलो कोई दिक्कत? अब देखो अगर इतना बताने के बाद भी अगर आप नहीं समझ पाए ना तो आप नहीं पढ़ पाइएगा, ये समझ जाइए बात, समझ रहे हैं? अगर इतना बताने के बाद एक बार दो बार तीन बार अगर समझाए, उसके बाद भी अगर चीज आपको याद नहीं हो रहा है, समझ नहीं आ रहा है, तो फिर काम नहीं होगा। इसका सीधा मतलब है कि घर पे जाके आप बिल्कुल नहीं पढ़ाई करते हैं, इसका सीधा मतलब यही है, ठीक है। तो दो चीज हो गया, तीसरा पे आते हैं। तुम बताओ, खड़ा हो जाओ। इस सबको मिटा सकते हैं ना? और रिवीजन के तौर पे आपको देखिए वीडियो रिकॉर्ड हो रहा है, आपको डाल दिया जाएगा, रिवीजन आपको करना घर पे जाके देख सकते हैं। आपको अगर टाइम नहीं देखने का तो फिर कैसे होगा? चलिए देखिए तो ध्यान दीजिए, किसका बात किया जाएगा? हॉरिजॉन्टल रेंज, इसको हिंदी में क्या कहते हैं? आपको इसमें क्षैतिज प्रास बताना है। क्षैतिज प्रास किसको बोलेंगे?
यहाँ से फेंका गया है और यहाँ पे गिरा है, दिख रहा है आपको? क्षैतिज का मतलब होता है एक्स, क्षैतिज का मतलब तो एक्स के दिशा में आप देखो कि वस्तु को कहाँ से फेंका गया और कहाँ पहुँचा, तो दिख रहा है दोनों बिंदु। मान लो कहाँ से फेंका गया, ओ से, ओ इसका नाम है ओरिजिन, कहाँ से फेंका गया, आप पहुँचा कहाँ, ए तक। ओ से फेंके पहुँचा कहाँ? तो कोई पूछे कि बताओ क्षैतिज परास क्या है, तो क्या बोलना, क्षैतिज परास हॉरिजॉन्टल लेंथ क्या है, तो क्या बोलेंगे, एक्स के दिशा में जो दूरी तय किया, तो क्या नाम दे सकते हैं, ओ ए, क्या नाम दे सकते हैं? अब बताओ एक तरह का दूरी है ना है, इसका मान कैसे निकलेगा बोलो, ओ ए का मान कैसे निकलेगा, कैसे आया वो जो बोल रही है, बोलो जल्दी, जो बोल रही हूँ निकाला कैसे गया? रट जाने से भी काम नहीं होगा, आप इतिहास तो ही पढ़ रहे हैं, जो सब्जेक्ट का डिमांड है उसके हिसाब से समझना पड़ेगा। आप चीजों को समझेंगे तभी आपसे सवाल बनेगा। आप फिजिक्स में सवाल तो होता है, और क्या होता है, तो सवाल अगर बनाना चाहते हैं तो दिमाग को खोलना पड़ेगा, दिमाग को डेवलप करना पड़ेगा। अगर डेवलप नहीं करिएगा आपसे नहीं होने वाला है। बोलो जल्दी, कैसे हम बताएँ इसको, ऊपर वाला मिटा देते हैं। देखिए क्या फचा फॉर्मूला बोलो, क्या बोल रही थी, U square sine square theta divided by G. क्या ये सही बोल रही है? गलत है। आप लोग बिल्कुल घर पे नहीं पढ़ते होंगे, नहीं ना? बस क्लास आना है जाना है, पढ़ाई लिखाई से कोई लेना देना नहीं है। हम लोग का मेहनत का कोई मतलब नहीं है जी। बोलो, हम लोग जो यहाँ पे आके जो चालू उलू करके बॉल उल बार के जो शुरू कैले हैं, इसका कोई मतलब है कि नहीं, पहले बताओ। अरे जो है वो तो ठीक है, जो हम बोल रहे पहले उसका जवाब दो। जो हम लोग यहाँ पे पढ़ा रहे हैं, आपको सिखा रहे हैं, इसका कोई मतलब बनता है कि नहीं? यही मतलब है। तो थोड़ा सा अपने आप के बारे में सोचो कि हम क्या कर रहे हैं, हमको क्या करना चाहिए। जितना जल्दी सोच लो, और नहीं तो काम खराब हो जाएगा। आपके पास समय बहुत ज़्यादा नहीं है तो बर्बाद आप नहीं करिए जाते समय। ध्यान दीजिए इधर। अब ये आएगा कि नहीं आएगा, आप रट रहे हैं इसको, रटने के लिए हम बोले थे क्या? नहीं बोले थे, कभी नहीं। ये फॉर्मूला आप रटिएगा, फंस जाइएगा। और रट गए, पता नहीं चल रहा कहाँ से क्या लगाना है, तो सवाल बन जाएगा क्या? नहीं बनेगा। आपको हम एक एक चीज़ बता रहे हैं कैसे निकालना है, अगर वो चीज़ समझोगे तब सवाल तुमसे बनेगा। और तुम डायरेक्टली छह को फॉर्मूला लगा रटने का कोशिश कर रहा है, एक को सवाल नहीं बनेगा। तो तरीका जो है उसको पकड़ो ना कि हम कह क्या रहे हैं, समझना क्या चाह रहे हैं। हम बताओ इसके बारे में बता दिए कि क्षैतिज परास किसको कहते हैं? प्रक्षेप्य गति में एक्स के दिशा में, प्रक्षेप्य गति में जो वस्तु दूरी तय किया उसी को क्या बोलते हैं? क्षैतिज परास, जिसको हॉरिजॉन्टल रेंज कहते हैं। सही बात है। जिसका नाम क्या है? ओ ए। क्या नाम है? अब बताओ ओ ए एक प्रकार का दूरी है, क्या है? अब बताओ इस दिशा में, जिस दिशा में दूरी दिख, दिख रहा है हमको या देखना चाह रहे हैं हम, क्या इस दिशा में वेग हमको दिख रहा है? अरे बोलो, क्या हमको वेग दिख रहा है? आज साथ में क्या दिख रहा है कि वेग क्या है, थी त्वरण क्या है, कितना है? आज त्वरण अगर ज़ीरो है तो वेग, माने वेग बदलेगा कि नहीं बदलेगा? पक्का बात है। अब आप सोचो कितना सिंपल चीज हम पूछे आपसे कि ए से ओ से ए का दूरी बताओ कितना होगा। इसी को तो क्षैतिज परास कह रहे हैं। आपको नीचे लिखा हुआ है कि एक्स के दिशा में वेग ई है और त्वरण, इसका मतलब वेग माने वेग बदलने वाला। अगर बताओ कि वेग नहीं बदल रहा है, कोई वस्तु नियत वेग से चल रहा है, और कोई पूछे कि बताओ इतना समय में कितना दूर जाएगा। जैसे एक आदमी है 10 मीटर पर सेकंड से चल रहा है, हम बोले कि बताओ दो सेकंड में कितना दूर जाएगा, बोलो जल्दी। हम बोले दो सेकंड में कितना दूर जाएगा, बोलो जल्दी। कौन स्कूल से पास हुई है, स्कूल का नाम बताओ। हम बोले कि 10 मीटर पर सेकंड से जा रहा है और दो सेकंड में कितना जाएगा? तो आंसर सुना ना तुम लोग, हम रिकॉर्ड कर रहे वीडियो, कोई देखेगा तो बेइज्जती हो जाएगा कि कैसन कैसन लेकिन पढ़ता है, नहीं हो जाएगा जी। अगर हम वीडियो में बोल दें कि कितना आंसर बोली है, जो भी लोग वीडियो देखेगा उस क्या फील करेगा कि पता नहीं कैसा कैसा बच्चा को पढ़ाते हैं। कितना मीटर जाएगा बताओ जल्दी। 10 मीटर पर सेकंड से चल रहा है, दो सेकंड में कितना मीटर कितना जाएगा पर सेकंड कहां से आएगा रे?
देखो, कोई बात नहीं है, हम क्या कर रहे हैं, आपको नहीं आता इसमें कोई दिक्कत है क्या? नहीं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जब बताएँ और उसके बाद भी नहीं आता, दिक्कत है कि नहीं? है ना जी? नहीं आता कोई बात नहीं, लेकिन जब चीज़ों को समझ रहे हैं हम तो समझेंगे तो बढ़िया से नहीं समझेंगे। अब कोई हम बोल रहे हैं कि दस मीटर पर सेकंड से जा रहा है, दो सेकंड में कितना तो कोई कह रहा है कि बीस मीटर पर सेकंड। इसका मतलब क्या हुआ? कि दिमाग से पैदल है। अरे दूरी ना है जी तो दूरी मीटर में ना होता है। अरे बोलो होता है कि नहीं होता है? अब यही चीज़ को अप्लाई यहाँ कर दो। आपको क्या निकालना? ओ से ए का दूरी। क्या निकालना? ओ से ए का। आ दूरी बराबर। चाल गुना समय। सिंपल बताओ पहला बार सुने हैं। कहीं सुन रहे बचपन से। दूरी बराबर चाल गुना। तब बताओ, यही ना निकालना था। ध्यान दीजिए बोर्ड पर। देखिए तो इधर, यही ना निकालना था। तो यह है क्या दूरी? आ दूरी बराबर। चाल गुना। बोलो सही है। चाल कितना? You cos. आज समय कितना? यहाँ से यहाँ तक का समय कितना है? छोटा वाला कि बड़ा वाला? तो इंटू क्या लिख दें? बोलो सही है। अभी अभी टी का वैल्यू कोई बताया था? कितना बताया था? टू you sine theta बट्टा। बोलो सही है। इसको गुना करके काम कर लें। बताओ क्या हो जाएगा? Two u square sine theta cos theta अब बट्टा में। बोलो कोई दिक्कत? समझ में आ रहा है? ध्यान तो कुछ फॉर्मूला दिखा। क्या दिखा? साइन टू थीटा बराबर क्या होता है? टू साइन थीटा इंटू तो देखो टू साइन थीटा इंटू इसको क्या लिख सकते हैं? साइन टू थीटा और यहाँ पे गुना कितना से? तो you square. बतावा गया। ये किसका मान आया? किसका मान आया? अब तुम इसको रट रहा है तो काम होगा कहियो। और रटेगा तो कंफ्यूज रहबे करेगा तुम। अब यहाँ पे साइन टू थीटा बोलना है कि साइन स्क्वायर थीटा बोलना है, तुमको समझ में नहीं आ रहा है। तो तुम इसको तो बहुत भारी है जी। एक आध पन्ना का काम है कि दो लाइन का है? दो लाइन का है। दूरी बराबर चाल गुना, यही पे ना बना है। क्या समझ आया? बैठो, अगला क्लास में फिर भूल जाएगा। बहुत बढ़िया, करेगी ठीक है सर। मिटा देना इसको।
चलो, आगे देखो। इसके बाद हम रिवाइज नहीं कराने वाले हैं, ये लास्ट है। अगला बार पूछे या नहीं बताया तो पीट आ जाएगा तुम लोग। समझ रहे हो? अगला बार पूछे तुमसे, अगर इस तरह का जवाब आया तो अगला बार पीट देंगे। चलिए देखिए इधर। इसके बाद क्या निकालना है? सबसे पहले ये बताओ, मैक्सिमम हाइट करने होता है एक्स में कि वाई में? तो किधर सोचेगा तुम? जिधर होता है उधर सोचेंगे। देखो, दिख रहा है महत्तम ऊंचाई। ये वाला दिशा कौन है? वाई है। तो महत्तम ऊंचाई वाई में होता है तो वाई में सोच लेंगे। बताओ, महत्तम ऊंचाई का शर्त क्या है? ये शर्त है कि वाई के दिशा में जो अंतिम वेग है वो ज़ीरो हो जाना चाहिए। जब तक ज़ीरो नहीं होगा, क्या महत्तम ऊंचाई होगा? बात खत्म। अब तुमको ऊंचाई चाहिए तो ऊंचाई एक तरह का दूरी है। अरे ऊंचाई एक तरह का। दूरी निकालने का दो को फॉर्मूला, एस बराबर बी स्क्वायर माइनस, दिख रहा है? हम ये दोनों फॉर्मूला हमारे दिमाग में कैसे आया कि यही लगाएँगे तो बनेगा? तो सीधा सीधा बात है, वाई की दिशा में क्या है? त्वरण है। आज जहाँ पे त्वरण रहता है, चार को समीकरण पढ़ाया गया। V बराबर u plus A T, v बराबर u plus S बराबर U T plus V square minus U square बराबर। आ एक कौन बताए थे? हाँ कौन बताएगा? डेल्टा एस एन का वैल्यू बोलो, खड़ा हो जाओ। Delta S N A square plus B square. हाँ बोलो, तुम बोलो। हाँ सही बोला। डेल्टा एस एन होता है U plus half A into two N minus one. बैठे। तो ये वाला फॉर्मूला समझ में आया क्यों लगा है? क्योंकि वाई की दिशा में त्वरण है। आ त्वरण के लिए क्या फॉर्मूला? चार गो। आ त्वरण भी कैसा? एक समान कि असमान? है? तो अभी कौन तो बोल रहा था असमान। ये जी का मान बदलेगा? तो एक समान ना हुआ जी। आ एक समान त्वरण के लिए समीकरण होता है। अगर आपको याद थोड़ा बहुत हो कुछ तो। ये जो चार को फॉर्मूला भी रिपीट किए, किसके लिए है? एक समान त्वरण के लिए। किसके लिए है? तो क्या हम इसको लगा सकते हैं? आ यही वाला काहे लगा? ये वाला काहे नहीं लगा भी बराबर you plus eighty ये काहे नहीं लगा है? अरे तो इसमें दूरी है करने? है दूरी। तो काहे लगा है? दूरी वाला जो होता है उसको लगा रहे बताओ इसमें दूरी है? एस क्या है? दूरी या विस्थापन। एस क्या है? तो हमको यही निकालना है, इसलिए दोनों फॉर्मूला के बारे में सोचे। अब बताओ, इससे निकालना आसान है थोड़ा। निकलेगा एक हो सके दोनों से?
हाँ इससे भी चाहेंगे तो निकाल सकते हैं, इससे भी चाहेंगे तो। आसान किससे है? नीचे वाला से। आप दोनों से निकाल सकते हैं, आपको दोनों बताया गया था, याद अगर है तो। कॉपी में एक है कि दोनों? दोनों होगा। ध्यान दीजिए, बोर्ड पे ध्यान दीजिए, बोर्ड पे क्या निकाल रहे हैं? एच मैक्स। क्या निकाल रहे हैं? शर्त क्या है? तो एच मैक्स किधर होता है, एक्स में कि वाई में? तो इस सब में क्या लगा दो, क्या लगा दो? वाई लग गया। बताओ अगर वाई में तुम एच मैक्स निकाल रहा था, इसका मान बोलो बबलू, समझ में आ रहा है? वी वाई कितना? माइनस यू वाई बोलो, यू वाई कितना था? You sine theta, उसका square, U square sine square बराबर माइनस टू ना, क्योंकि ए वाई का मान तो माइनस टू जी। आप बताओ इसको अगर जीरो पर पुट कर दिया तो एस, एस वाई क्या कहलाएगा? एच मैक्स कहलाएगा। सही बात है, क्योंकि अंतिम वेग तो जो भी ऊंचाई है, जो भी दूरी है, वो महत्तम होगा। क्या होगा? सही है, माइनस माइनस मर गया, एच मैक्स आ गया, क्या आया? U square sine square theta divided by. बोलो किसी तरह का किसी को कोई तकलीफ है? क्लियर है? तो बार बार तुम भूल जाता है, घर पे पढ़ाई लिखाई तो करो, नहीं करेगा तो काम होगा। सही है, आगे बढ़े। अच्छा चलो ठीक है, डिटेल में नहीं जा रहे हैं, बाकी आपको पता ही है। रेंज उंज का डिस्कशन किए थे ना, कितना डिग्री पे महत्तम होता है, कितना डिग्री पे? हाँ बहुत बढ़िया, 45 डिग्री। कितना डिग्री पर? चलो इधर देखो, इधर यहां देखो, यहां ये कौची लिखल है, पोजीशन वेक्टर। जैसे देखो इधर ध्यान दो, ये प्रक्षेप गति है ना, बोलो है ना। हम बोले कि समय टी पर, कोई एक समय ले लिए टी या टी वन, हम बोले कि टी वन पे बताओ ये कण का स्थिति क्या है। क्या पूछा गया समझ में आ रहा है? इस टी वन समय पर कण का स्थिति क्या है। कण का स्थिति का मतलब इसका जो एक्स का मान है, एक्स ही है, अरे बोलो जल्दी जल्दी, आई वाई है। आप एक्स और वाई का मान बताओ किसी भी समय पर, प्रक्षेप पे गति में, प्रक्षेप पे किसी समय टी वन पर, किसी समय इस वस्तु का स्थिति पता करो तो स्थिति क्या होगा, एक्स और, तो ये निकाला गया है। एक्स किसमें होता है, एक्स, एक्स में होता है, तो इसका दिशा क्या लिखाएंगे, दिखाएंगे। और वाई का दिशा तो क्या लिखे, X I cap plus Y J cap, इसका पोजीशन वेक्टर हो गया। अरे बोलो जल्दी, अब इसका मान निकालना है कि कितना इसका मान होगा, तो मान आपको बताए थे, ध्यान देना।
बताओ, अगर हम बोले कि एक्स क्या होगा, एक्स, तो एक्स में बताओ, फ़ोटो आपके सामने है ना जी, बताओ एक्स के दिशा में वेग बदलता है? अरे बदलता है नहीं ना। अगर एक्स निकालना है तो एक्स क्या है? स्थिति, स्थिति माने दूरी, दूरी माने विस्थापन, कुछ भी ले लो। अरे बोलो सही बात है। अगर एक्स निकाल रहे हैं तो एक्स बराबर क्या होगा, दूरी बराबर क्या होगा, चार गुना क्या होगा, चार गुना, तो चाल कितना, you cos, आज समय मार रहे हैं कितना, तो टी इंटू टी लिख दिए। अरे एक्स निकल गया। इसी तरह से क्या निकालो, वाई की इस डायरेक्शन में होगा तो क्या होगा, you sign I into, कौन सा फॉर्मूला लग रहा है, एस बराबर यू टी प्लस, तो एस हो गया वाई की दिशा में, एस को क्या लिख दिए, वाई, आ यू हो गया यू, ना समझ में आ रहा रे, एस बराबर यू टी प्लस किस दिशा में निकाल रहे हैं हम, किस दिशा में, तो यू एस को क्या मान लिए, यू को क्या है, यू है, समय कितना लिए थे, तो you into T हो गया। अब प्लस होगा कि माइनस, हाफ ए का मान आई इंटू हो गया। अभी दोनों को जोड़ देगा तार वेक्टर निकल जाएगा। तार वेक्टर बराबर क्या लिखेंगे, X I cap plus Y, लिखा है कॉपी में, चेक करो है। अब यहीं पे समझो आप, यहीं पे थोड़ा सा समझो, जो प्रोजेक्टाइल का इक्वेशन के बारे में बोल रहे हैं ना, यहीं से आएगा, ध्यान दीजिएगा। दे रहे हैं, कहां दे रहे हैं ध्यान, सही में सब कोई, बहुत बढ़िया। देखो तो इधर, इसको मान लेते हैं समीकरण फर्स्ट, क्या मान लेते हैं, आ इसको सेकंड, ठीक बात है। प्रक्षेप्य का समीकरण हमको समझना है, क्या समझना है, प्रक्षेप्य गति या प्रक्षेप्य पथ बोलो, क्या बोलो, प्रक्षेप्य पथ का समीकरण। इस पे भी न्यूमेरिकल सवाल बनता है जी, इसलिए बताना बता रहे हैं। क्या समझना है हमको, प्रक्षेप्य पथ का समीकरण। अब इसका मतलब पहले समझो, इसका मतलब तुमको लिखवाए हैं, तुम अभी पढ़ा था कुछ देर पहले, स्टार्टिंग में पूछे थे ना, प्रक्षेप्य पथ का समीकरण किसको कहते हैं, कॉपी पलट के देखो जल्दी, हेडिंग डालिए, हेडिंग, प्रक्षेप्य पथ का, प्रक्षेप्य पथ का समीकरण, हेडिंग डाल लीजिएगा, प्रक्षेप्य पथ का लिखा है बोर्ड पर, प्रक्षेप्य पथ का समीकरण।
प्रक्षेप्य पथ का समीकरण लिख लिए। देखो हम एक चीज और बता देते हैं आपको, ये कैसे निकाल रहे हैं समझिएगा। ये कौन सा दिशा, ये कौन सा दिशा, बोर्ड पे ध्यान देगा, बोर्ड पे। ये मान लो इसे गया, ठीक है। हम बोले कि इस पथ का समीकरण क्या होगा, जो ये चल रहा है ना, इस पथ का समीकरण क्या होगा, तब बताओ। इसमें अब आपको दिख रहा होगा कि जिस बिंदु पे भी चेक करें, इसमें x का भी मान है, y का भी मान है। बोलो, हम कोई एगो समय को पकड़ते हैं, कोई समय t, तो t समय पे क्या दिखा कि x में भी इसका कुछ मान है और y में भी इसका कुछ। तो आपको सबसे पहले क्या करना है कि x को निकाल लेना है, किसके फंक्शन में, t के फंक्शन में। X का मान बदलता है किसके हिसाब से, तो x का मान निकालो किसके फलन में, फिर क्या करो, y निकालो किसके फलन में, इसको क्या मान लो, इसको क्या मान लो, सही बात है। आज दोनों में से समीकरण एक तथा समीकरण एक तथा दो से t को हटाने पर, t को हटाने पर, ये दोनों में से t को गायब करो, इसमें t है, इसमें t है, और तो x का संबंध किसके साथ आया, y का किसके साथ आया, आप दोनों में से t हटा दो, तो दोनों में से t अगर हटा दिया तो y बराबर एफ एक्स मिलेगा, मतलब y और x के बीच में संबंध बच जाएगा। बोलो सही बात है। X का संबंध किससे, y का किससे, आप दोनों में से टाइम, तो संबंध किसका मिलेगा, किसका मिलेगा, तो एक्स वाई का संबंध मिलेगा कुछ, इसी को ना बोलेंगे प्रक्षेप्य का समीकरण, इसी को ना बोलेंगे जी। बोलो समझ में आया कैसे निकालना है हमको, हाँ कि ना, पक्का बात है? अगर पक्का बात है तो इसको आप लिखो पहले फोटो बना के, तो समीकरण नहीं हुआ है, समीकरण, चलो कोई बात नहीं है, आप लिखिए इसको, जल्दी कीजिए जल्दी।
हो गया। अगर इसको लिख लिए आप तो इसके बाद इसको लिखिए। बताओ, एक्स का मान किसमें निकालना था? वाई का मान किसमें निकालना था? क्या निकाले हैं? बोलो निकाले हैं। तो आप एक्स का मान लिखो, वाई का मान लिखो। पूरा है ना? इसको समीकरण वन, इसको समीकरण। इसके बाद क्या करेंगे हम? बोलो। इसके बाद क्या करने के लिए बोले हैं? हटाने पर। तो इसको लिखो जल्दी। नीचे ला मिटा सकते हैं। तो देखो टी कैसे हटाना पड़ेगा हमको। हम यहाँ पे क्या लिखेंगे? समीकरण एक से। बोर्ड पे ध्यान देना। क्या हम लिख सकते हैं टी बराबर एक्स बटा you cos theta? बोलो लिख सकते हैं। एक्स बराबर क्या है? You cos theta into. तो बताओ टी का मान कितना आएगा? ये नीचे चल जाएगा। आई वाला भैला उठाए कहाँ डाल दो? समीकरण। तो देखो इधर, बोर्ड पे देखो, बोर्ड पे लिखना मत। क्या लिखेंगे? समीकरण दो में टी का मान, हाँ टी का मान रखने पर। ठीक बात है। और इधर देखो, इधर इधर, उधर पढ़ा रहे हैं। तो y बराबर u I into T कितना? तो x बटा you cos, बोलो सही है, माइनस हाफ़, ये लिखा तुम? अच्छा तो ठीक है, नीचे हम लिख रहे हैं, समझ रहा है?
देखना, माइनस हाफ़ जी और टी कितना? तो एक्स बटा you cos, बोलो यही ना आएगा। बताओ इसमें कने टी दिख रहा है का? तो तुमको ये ना सिखाए थे कि एक्स को निकालो टी में, वाई को निकालो, आज दोनों में से टी को, तो संबंध किसका मिलेगा? एक्स और, क्या एक्स और वाई दिख रहा है? इसी को ना बोलेंगे प्रक्षेप्य का समीकरण। अरे हाँ ना बोलो, इसको थोड़ा अच्छे से सोल्व कर लेना। कैसे देखो, यू यू मर गया, साइन बटा कॉस, तो वाई बराबर क्या आया? X tan theta, tan x आया रे। एक्स अलग चीज है, थीटा अलग चीज है, तो एक साइन थीटा बटा कॉस थीटा टेन थीटा, आ इंटू में ना एक्स है, तो क्या बोलेंगे? एक्स टेन। बोलो क्लियर हुआ? माइनस माइनस हाफ, तो हाफ नीचे है, ठीक है, हाफ ऊपर में क्या लिखा? G x square, g into x का स्क्वायर, तो कितना? अब बटा में टू आ इसका square, u square cos square, बोलो आ गया। अब इसको याद रखना है तुमको, इसको क्या जाना है? इसी को क्या बोलेंगे? इसी को क्या बोलेंगे? प्रक्षेप्य पथ का समीकरण। डायरेक्ट समीकरण पे सवाल बनेगा, समझ में आ रहा है? ये डायरेक्ट जो लिखल है ना, इस पे सवाल बन जाएगा, ठीक है। तब प्रक्षेप ज्यादा मुश्किल नहीं है, चार बार पढ़ो याद हो जाएगा। वाई बराबर x tan minus g x square बटा, याद नहीं हो गया? वाई बराबर x tan minus g x square बटा, बहुत भारी नहीं है। आप इसको दो बार पढ़िए, आपके दिमाग में छप जाएगा। समझ में आया? आप इसको लिखिए। देखो जितना मन से तुमको पढ़ा रहे हैं, सिखाने की कोशिश कर रहे हैं ना, जीवन में ऐसा दोबारा मौका शायद नहीं मिलेगा। हम आपको बार बार बताने की कोशिश कर रहे हैं बात, आप इसको समझ नहीं पा रहे हैं। हम आपको क्या बोलते हैं, आपको विश्वास नहीं होता, अपने अगल बगल इधर उधर पढ़ने वाले स्टूडेंट से मिलिए, आप सबसे समझने की कोशिश कीजिए, पूछिए ये सब चीज, उसको हवा नहीं लगेगा। सही बता रहे हैं, आप उससे पूछिए, पूछ के देखिए, तब ना पता चलेगा आपको।
नीचे लिखो, नीचे। क्षैतिज, क्षैतिज प्रक्षेप्य, क्षैतिज प्रक्षेप्य का समीकरण, क्षैतिज प्रक्षेप्य का समीकरण, ठीक है। अभी क्षैतिज प्रक्षेप्य क्या होता है, ध्यान देना, मिटा देना सबको। देखो तो बोर्ड पे एगो लड़का है, कौन है, कौन है, चलो ठीक है, ये टावर पे है, कहां चढ़ गया है, आएगो गेंद को फेंकता है इसे, कितना से, आप कैसे फेंका है, एक्स में है कि वाई में है कि बीच में है, एक्स में है। तो क्या इसको हम क्षैतिज नहीं बोल सकते? क्षैतिज किसको बोलते थे, एक्स को। तो हम क्या कह सकते हैं कि बच्चा गेंद को कहां फेंका है? तुमको क्या लगता है कि सीधा गेंद चलेगा? बोलो, क्योंकि गुरुत्वाकर्षण तो कुछ ऐसा जाएगा, बोलो जल्दी, ऐसे गिरेगा। ये ऐसे जो मुड़ रहा है, कौन मोड़ रहा है? गुरुत्वाकर्षण। कौन मोड़ रहा है? हम बोले कि इस प्रक्षेप्य का समीकरण लिखो, क्या लिखो? समीकरण। तो अभी तुमको हम प्रक्षेप्य का समीकरण बताए थे ना, क्या आया था? Y बराबर, जो चुप है वो नहीं सीखेगा, ध्यान देना, एक्स टेन माइनस माइनस, याद हो गया, y बराबर, ठीक है। अब इसके हिसाब से इसमें वैल्यू पुट करो, ठीक है। बताओ यहां पे थीटा कितना, थीटा कितना, जीरो। थीटा ही दे लिया था, तुम याद करो, ये था, तो थीटा एक्स से लिया था, कहां से लिया था? आप एक्स से में फेंकिए दिया तो थीटा कुछ है, तो थीटा कितना हो गया, कितना हो गया जी? तो थीटा की जगह करो पुट, तो वाई बराबर टेन जीरो, साफ हो गया। तो क्या बचा, माइनस।
जी बटा कॉस ज़ीरो वन, तो वन का स्क्वायर रह गया, आ गया। हाँ बोलो बोलो, ई वाला कहाँ गया? टेन ज़ीरो, ज़ीरो गुना एक्स, बोलो सही है। तो ये किसका समीकरण आया? क्षैतिज प्रक्षेप, क्षैतिज प्रक्षेप का। कोई दिक्कत? और देखो नहीं इधर, लिखो इसको, अपने में बतियाइत रहता है पगला एकदम। अच्छा फुटबॉल खेलता तुम लोग? फुटबॉल देखता है, खेलते हुए देखा है? तो चलो नहीं खेला है, देखते हैं, देखा है या देखता है तो भी सही है, समझ में आएगा चीज आपको। ये जो सवाल है वो फुटबॉल का है, तो आप लिखो सवाल एक लिखो तो। दिए गए चित्र में एक खिलाड़ी, दिए गए चित्र में एक खिलाड़ी, दिए गए चित्र में एक खिलाड़ी एक फुटबॉल को, एक फुटबॉल को क्षैतिज से, एक फुटबॉल को क्षैतिज से 45 डिग्री के कोण पर, क्षैतिज से 45 डिग्री के कोण पर 20 मीटर प्रति सेकंड के वेग से, 45 डिग्री के कोण पर 20 मीटर प्रति सेकंड के वेग से किक करता है। किक समझते हैं? लात मारना। हाँ, तो किक करता है। क्षैतिज से कितना डिग्री पर? 45 डिग्री पर। कितना वेग से? 20 मीटर प्रति सेकंड से किक करता है। यदि, यदि खिलाड़ी से, यदि खिलाड़ी से गोल पोस्ट का दूरी, गोल पोस्ट समझा? गोल पोस्ट जने फुटबॉल मारता तो गोल कहता है, दूगो नहीं करा रहता है और जाली लगा रहता है, उसको बोलते हैं गोल पोस्ट। तो लिखो, यदि गोल पोस्ट खिलाड़ी से, ठीक है, यदि गोल पोस्ट की दूरी खिलाड़ी से, चलो ठीक है भाई वही लिखो, यदि खिलाड़ी से गोल पोस्ट की दूरी 25 मीटर है, यदि खिलाड़ी से गोल पोस्ट की कितना है? 25 मीटर है, तथा ऊंचाई तथा ऊंचाई तीन मीटर है, तथा ऊंचाई तीन मीटर है तो बताएँ तो बताएँ, गोल होगा कि नहीं? तो बताएँ, गोल होगा कि नहीं? देखो, दिया गया चित्र एक है, बोर्ड पे ध्यान दीजिएगा, ये धरती है, समझ गया? यही मान लो गोल पोस्ट है, जिसका ऊंचाई कितना है? कितना है? आ खिलाड़ी यहाँ है, ठीक है? आ यहाँ पे फुटबॉल है, फुटबॉल को हिट करता है, किक करता है पैर से, कितना कोण पर, कितना मीटर? 20 मीटर। समझ गया? ये लड़का से खिलाड़ी से गोल पोस्ट का दूरी 25 मीटर। आपसे पूछा गया कि अगर ये लड़का फुटबॉल को 45 डिग्री के कोण पर 20 मीटर पर सेकंड से अगर लात मारेगा, किक करेगा, तो इससे जो 25 मीटर की दूरी पे जो 3 मीटर ऊंचा गोल पोस्ट है, ये गेंदवा ऊपरे से जाएगा कि गोल हो जाएगा? बताओ, ऊपरे से चल गया तो गोल हुआ। फुटबॉल अगर थोड़ा बहुत भी जानता है तो ये फुटबॉल इसके अंदर जाना चाहिए, अंदर जाता है तब बोलता है गोल हुआ, अगर बाहर चल गया तो आपको बताना गोल होगा कि। चेक करो, फोटो बनाओ, क्वेश्चन समझ में आया ना? बोलो, बनाओ जल्दी। क्या समझ में आया?